Hello friends and dear all students of LNMU degree part two. Friends, मैं हूं आपका सर मिस्टर डी कुमार। सबसे पहले स्वागत करता हूं आप सभी का SSP Education Center के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, इस वीडियो में LNMU Degree Part 2 के वैसे स्टूडेंट्स जिन्होंने 50 मार्क्स का हिंदी रखा है, तो उन सभी के लिए उनके एग्जाम हेतु जो महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है उसमें संजीवनी खंड काव्य से जितने भी लीनियर टाइप ऑब्जेक्टिव है उसका उत्तर बताने जा रहा हूं। तो अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन करके ज़रूर रखिएगा ताकि आने वाली हर एक वीडियो की जानकारी आपको अप टू डेट मिलती रहेगी। देखिए, आपको बता देता हूं कि इससे पहले आप लोगों को दो वीडियो प्रोवाइड करवा दिया गया है एमसीक्यू टाइप में, अर्थात बहुवैकल्पीय वस्तुनिष्ठ प्रश्नों का, जिसमें एक आपका संजीवनी खंड काव्य से है और दूसरा पाषाणी गीति काव्य से है। ये आपका तीसरा वीडियो है और इसी प्रकार से आपको कुछ और वीडियो प्रोवाइड करवाया जाएगा, तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिएगा। चलिए बिना समय वेस्ट किए सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं। संजीवनी निम्नलिखित में से कौन सा काव्य खंड है? आपके चार ऑप्शंस रहेंगे, उसका आंसर हो जाएगा खंड काव्य। संजीवनी जो है वो खंड काव्य है। आरसी प्रसाद सिंह की रचना भी संजीवनी ही है। ये सभी आपको ऑब्जेक्टिव में बता दिया गया है। संजीवनी काव्य का प्रारंभ होता है देवासुर संग्राम से। देखिए क्वेश्चन इसी प्रकार से आएगा, यहाँ पे देख सकते हैं क्वेश्चन का पैटर्न है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दें और इस प्रकार से आपको चार ऑप्शंस दिए गए रहेंगे, जिसमें से यहाँ पे जो आंसर है वो आपका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद कहता है कि दानव सेना किस आ, किस पर आक्रमण करती है? तो अमरावती पर करती है। शुक्राचार्य कौन थे? तो दानवों के गुरु थे। उसी प्रकार बृहस्पति जो थे वो देवताओं के गुरु गुरु थे। कच कौन था? तो कच जो था बृहस्पति का पुत्र था। कच जो है बृहस्पति का पुत्र था, ये आप याद रखेंगे। भारतीय संविधान के अनुसार हिंदी राष्ट्रभाषा है या राजभाषा है? तो भारतीय संविधान के अनुसार हिंदी जो है वो राजभाषा है, तो आप इसका आंसर राजभाषा हो जाएगा। संजीवनी का प्रकाशन कहाँ से हुआ है? तो तारामंडल पटना से जो है संजीवनी का प्रकाशन हुआ है, तो इसका आंसर हो जाएगा तारामंडल पटना। यहाँ पे आप नौवां क्वेश्चन देख सकते हैं, बिहार की राजभाषा है तो हिंदी है, आपको याद रखना है बिहार की राजभाषा हिंदी है। देवयानी किसकी पुत्री थी? तो ये जो है शुक्राचार्य की पुत्री थी। ऑप्शन इसका दिया गया रहेगा जिसमें शुक्राचार्य हो जाएगा। कच कितने वर्षों तक शुक्राचार्य के आश्रम में रहे? तो वो सहस्त्र वर्ष वर्ष तक। उसके बाद वैसे दस वर्ष आपको ऑप्शन में मिलेगा तो वो आप देख लीजिएगा, दस वर्ष तक रहा था। शुक्राचार्य को कितनी बार संजीवनी का आह्वान करना पड़ा? तो तीन बार संजीवनी का आह्वान करना पड़ा तो तीन बार। संजीवनी विद्या प्राप्त कर कच सर्वप्रथम किसे जीवित करता है? तो अपने गुरु शुक्राचार्य को। देवयानी के समक्ष कच अपनी तुलना किससे करता है? तो जलधार से। ये सभी आपको ऑब्जेक्टिव में बता दिया गया है, इसको मैं रिपीट कर रहा हूँ। कच देवयानी को किस रूप में देखता है? तो बहन के रूप में। संजीवनी काव्य का स्रोत है महाभारत। संजीवनी काव्य का जो स्रोत है वो महाभारत से वो लिया गया है। संजीवनी खंड काव्य जो है वो महाभारत से लिया गया है और उसी के बारे में बताया गया है। संजीवनी का प्रतिपाद्य है कच देवयानी प्रसंग। संजीवनी जो खंड काव्य है उसमें कच देवयानी प्रसंग की व्याख्या की गई है।
उसके बाद अठारह नंबर क्वेश्चन है, जानकी वल्लभ शास्त्री का जन्म बिहार के किस जिला में हुआ था? तो मुजफ्फरपुर जिला में। जानकी वल्लभ शास्त्री का जन्म जो है वो बिहार के मुजफ्फरपुर जिले में हुआ था। उसके बाद कच कहाँ का रहने वाला था? तो कच जो है अलग अलकापुरी का रहने वाला था। कच अलकापुरी का रहने वाला है। संजीवनी काव्य का नायक जो है वो कच है। संजीवनी काव्य का नायक कच है। और बृहस्पति कौन है? तो ये कच के पिताजी हैं। बृहस्पति जो देवताओं के गुरु थे वो कच के पिता थे। संजीवनी काव्य की नायिका तो ये देवयानी है जो शुक्राचार्य की पुत्री है। उसके बाद कच शुक्राचार्य संवाद किस सर्ग में आया है? तो तीसरे एवं छठे सर्ग में। ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसके आने की संभावना ज़्यादा है। आप लोग याद रखिएगा, तीसरे और छठे सर्ग में जो है कच शुक्राचार्य संवाद आया हुआ है। आरसी जी ने किसे कवि और काव्य कहा है? तो शुक्राचार्य को। आरसी जी ने किसे कवि और काव्य कहा है? शुक्राचार्य जी को। संजीवनी के रचयिता कौन है? तो आरसी प्रसाद सिंह जी है। संजीवनी की कथा कितने सर्गों में है? तो नौ सर्गों में है। संजीवनी की कथा कितने सर्गों में है? नौ सर्गों में है। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, संजीवनी विद्या ज्ञाता कौन थे? तो शुक्राचार्य जी थे। संजीवनी विद्या का मतलब होता है कि उस विद्या के थ्रू जो आदमी मृत हो जाते हैं, मर जाते हैं, उसको भी जीवित किया जा सकता है। तो संजीवनी विद्या के ज्ञाता कौन थे? शुक्राचार्य जी थे, जो दानवों के गुरु थे। शुक्राचार्य के पास संजीवनी विद्या सीखने कौन जाता था? तो कच, कच जाता है। इसीलिए जब शुक्राचार्य को दानवों द्वारा मार दिया जाता है तो कच उनको पुनः जीवित करते हैं। ये आप याद रखिएगा। उनतीस नंबर क्वेश्चन है, शुक्राचार्य संजीवनी विद्या का प्रयोग किसके हित में करते थे? तो दानवों के हित में। शुक्राचार्य चूंकि दानवों के गुरु थे तो दानवों के हित में जो है वो संजीवनी विद्या का प्रयोग करते थे। जब दानव दानवों की मृत्यु हो जाती थी तो उसे जो है संजीवनी विद्या के जरिए शुक्राचार्य जीवित कर देते थे, पुनः जीवित करते थे। फिर तीसरा, तीस नंबर क्वेश्चन है, शुक्राचार्य की पुत्री का नाम क्या था? देवयानी। आपको पता है, देवयानी बार बार आपको बता रहा हूँ। आगे आप इकतीस नंबर क्वेश्चन देख सकते हैं, संजीवनी काव्य का संबंध किस बात से है? तो देवासुर संग्राम से। संजीवनी काव्य का संबंध जो है वो देवासुर संग्राम से है। कच को देखकर देवयानी में कौन सा भाव जगता है? तो प्रेम का। देखिए देवयानी कच को देखकर प्रेम का भाव मतलब प्रेम करती है उससे, बट कच जो है वो देवयानी को बहन के रूप में देखती है, क्योंकि कच के गुरुजी शुक्राचार्य होते हैं जो देवयानी के पिता होते हैं। कच किसका पुत्र था? तो बृहस्पति का, जो देवताओं के गुरु हैं। कच शुक्राचार्य के पास क्यों गया था? तो संजीवनी विद्या प्राप्त करने के लिए, संजीवनी विद्या सीखने के लिए शुक्राचार्य के पास कच गया था, जो बृहस्पति का पुत्र है। शुक्राचार्य का शिष्य बनने में कच को किससे सहायता प्राप्त हुई? तो शुक्राचार्य की पुत्री देवयानी से। देवयानी के थ्रू ही कच जो है वो शुक्राचार्य से संजीवनी विद्या सीख पाए। चूँकि कच देवताओं के गुरु बृहस्पति के पुत्र थे, इसीलिए अगर वो डायरेक्ट जाते तो शुक्राचार्य उनको एक्सेप्ट नहीं करते, क्योंकि वो दानवों को ही केवल विद्या सिखाते थे। फिर छत्तीस नंबर क्वेश्चन है, कच को किसने मार दिया? तो कच को दानवों ने मार दिया। कच को किसने मार दिया? दानवों ने मार दिया।
उसके बाद दानव बालकों द्वारा मार दिए गए कच को किसे पुनर्जीवित किसने पुनर्जीवित कर दिया? तो देखिए, दानवों द्वारा जो बालकों को मार दिया गया कच को, तो उन्हें पुनर्जीवित शुक्राचार्य ने किया, क्योंकि शुक्राचार्य के पास संजीवनी विद्या थी। अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, कच को मारकर दानवों ने उसके अस्थि मांस को जलाकर किसके पेय में मिला दिया? तो शुक्राचार्य के पेय में, मतलब पीने वाले जल में मिला दिया। कच को मारकर उनकी अस्थि जब जला देते हैं तो राख जो बच जाता है उसे पीने वाले पानी में मिला के शुक्राचार्य को पिला दिया जाता है दानवों के द्वारा। उसके बाद उनचालीस नंबर क्वेश्चन है, शुक्राचार्य के मर जाने पर उन्हें किसने जिलाया? तो कच ने जिलाया। जिस प्रकार कच के मारने पर शुक्राचार्य ने उसे संजीवनी विद्या के थ्रू जिलाया, उसी प्रकार शुक्राचार्य के मर जाने पर भी कच ने शुक्राचार्य से जो संजीवनी विद्या सीखा रहता है उसके आधार पर उसे जिला देता है। फिर चालीस नंबर प्रश्न आप देख सकते हैं, संजीवनी विद्या प्राप्त कर लेने के बाद कच क्या चाहता था? तो देवलोक लौट जाना चाहता था, देवलोक लौट जाना चाहता था संजीवनी विद्या प्राप्त करने के बाद। इकतालीस नंबर प्रश्न है, देवयानी क्या चाहती थी? देवयानी कच से विवाह करना चाहती थी। देवयानी जो है कच से विवाह करना चाहती थी। कच क्या चाहता था? देवलोक लौट जाना चाहता था। चूंकि कच देवलोक से आया था तो वो चाहता देवलोक लौट जाना। तैंतालीस नंबर प्रश्न है, देवयानी ने कच को क्या साप दिया? तो देखिए, चूंकि देवयानी कच से प्रेम करती थी, वो उससे विवाह करना चाहती थी, लेकिन कच देवयानी को बहन के रूप में देखता था तो वो मना करते रहते थे बराबर। तो देवयानी इससे मतलब क्रोधित होकर कच को जो श्राप दिया कि संजीवनी विद्या फलीभूत नहीं होगी, मतलब अच्छे तरीके से तुम सीख नहीं पाओगे, उसका अच्छे तरीके से उपयोग नहीं कर पाओगे, वो जो है देवयानी उनको श्राप देते हैं। कच ने देवयानी को श्राप दिया। कच ने भी देवयानी को श्राप दिया कि क्षत्रिय की पत्नी बनने का, और देवयानी को ये श्राप दिया कि तुम किसी न किसी क्षत्रिय की ही पत्नी बनोगी। तो इस तरह से देवयानी और कच दोनों एक दूसरे को श्राप देते हैं। और पैंतालीस नंबर क्वेश्चन जो कि अंतिम क्वेश्चन है इस वीडियो का, कच के देवलोक लौटने के बाद हुए देव दानव युद्ध में किसकी जीत हुई? कच के देवलोक जब लौट जाते हैं कच, तो उसके बाद देव दानव में युद्ध होता है, उसमें किसकी जीत होती है? तो देवताओं की जीत होती है। तो इसका आंसर देवताओं की हो जाएगा। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। इस प्रकार की वीडियो अप टू डेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिएगा, साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबाकर जरूर रखिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए कि वीडियो आपको कैसी लगी। मिलते हैं नए वीडियो में आगे आने वाले क्वेश्चंस के आंसर के साथ। तब तक के लिए अलविदा। जय हिंद, जय Bharat. Thank you, thank you so much.